दोस्तों, होम्योपैथिक दवाओं को खाने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि हम हमेशा खाली पेट इन दवाओं को खाएं। जिन दवाओं को दिन में केवल एक बार खाना है उन्हें सुबह खाली पेट खा लेना चाहिए। मुंह में अच्छे से कुल्ला करके, गार्गल्स करके मुंह को साफ कर लेना चाहिए और उसके बाद हमें होम्योपैथिक दवाई खा लेना चाहिए। जिन दवाओं को दिन में दो बार या तीन बार या चार बार खाना होता है उन दवाओं को खाली पेट खाने का मतलब होता है कि हम उन दवाओं को खाने के लगभग आधे घंटे पहले या फिर दो से ढाई घंटे बाद ही खाएं और उस स्थिति में भी हमारे मुंह में किसी भी वस्तु का, किसी भी चीज़ का स्वाद नहीं होना चाहिए, ना ही हमारे मुंह में किसी भी चीज़ की गंध होना चाहिए, जिससे कि ये होम्योपैथिक दवाएं हमारे शरीर पर बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकती हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Swapnil Sagar Jain Niramay homeopathy के अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम आज बात करेंगे पायरिया के बारे में, यानी कि पेरियोडोंटाइटिस के बारे में। तो मैं आपको बताऊंगा कि पायरिया क्या है, ये किन कारणों से डेवलप होता है और किन होम्योपैथिक दवाओं से हम पायरिया को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, पायरिया या पेरियोडोंटाइटिस एक प्रकार की पेरियोडोंटल डिसीज है जिसकी शुरुआत gingivitis से होती है, यानी कि मसूड़ों में सूजन के साथ इसकी शुरुआत होती है। धीरे धीरे मसूड़ों से खून आने लगता है और वहां पर पस बनने लगती है। पायरिया में दांतों में डिके होने लगता है, यानी कि दांत सड़ने लगते हैं और दांत के आसपास के सॉफ्ट टिश्यू डैमेज होने लगते हैं। यदि हम इसके साइंस और सिम्टम्स की बात करें तो मसूड़ों में दर्द होना, बहुत ज्यादा लालपन आ जाना, उनमें सूजन आ जाना, ब्लीडिंग होना, दांतों में बहुत दर्द होना, चबाने से दर्द का बढ़ जाना, मुंह से बदबू आना, यानी कि जिसे हेलिटोसिस कहते हैं। इसके साथ ही कई बार दांतों के और मसूड़ों के बीच में डीप पॉकेट्स बन जाते हैं, यानी कि बहुत ज्यादा गैप डेवलप हो जाता है। तो ये साइंस और सिम्टम्स पायरिया के केसेस में कॉमनली देखे जाते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं इसके टाइप्स के बारे में। तो सामान्यतः पेरियोडोंटाइटिस तीन प्रकार का होता है, यानी कि पायरिया तीन प्रकार का होता है। पहला होता है क्रॉनिक पेरियोडोंटाइटिस, ये सबसे ज्यादा कॉमन होता है। इसके बाद आता है एग्रेसिव पेरियोडोंटाइटिस, ये सामान्यतः बच्चों में देखा जाता है। और तीसरा होता है नेक्रोटाइजिंग पेरियोडोंटाइटिस, इसमें पेशेंट के जो मसूड़े होते हैं उनमें ब्लड सप्लाई बिल्कुल भी नहीं होती है, सॉफ्ट टिश्यू डेड हो जाते हैं, दांत पूरी तरह काले पड़ जाते हैं। ये ज्यादातर उन लोगों में पाया जाता है जिनमें किसी प्रकार की इम्यून डेफिशिएंसी की शिकायत होती है। अब हम बात करते हैं कि हम पायरिया को किन होम्योपैथिक दवाओं से पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे अच्छी मेडिसिन जो है दोस्तों वो है मर्कसॉल। होम्योपैथी में मर्कसॉल पायरिया के केसेस में सबसे ज्यादा यूजफुल मेडिसिन है क्योंकि इसके सारे सिम्टम्स वही होते हैं जो कि पायरिया के केसेस में पाए जाते हैं, यानी कि पेशेंट के मसूड़ों में बहुत ज्यादा दर्द होता है, मसूड़े लाल पड़ जाते हैं, उनमें बहुत ज्यादा इन्फ्लेमेशन हो जाता है, मसूड़े स्पॉन्जी हो जाते हैं, मुंह से बहुत ज्यादा बदबू आती है और मुंह में एक स्वीट मेटालिक टेस्ट रहता है। तब उस कंडीशन में हमें मर्कसॉल 30 पोटेंसी में दो दो बूंद दिन में तीन बार एक चम्मच पानी में मिलाकर पेशेंट्स को कुछ दिनों तक लगातार देना चाहिए। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है दोस्तों क्रियोजोट। क्रियोजोट भी पेरियोडोंटाइटिस यानी कि पायरिया की एक बहुत अच्छी दवाई है। इसमें पेशेंट के जो दांत होते हैं वो बहुत ज्यादा सड़ने लगते हैं, उनमें डिके होने लगता है, दांत काले पड़ने लगते हैं, मसूड़ों में पर्पल कलर डेवलप होने लगता है। तब उस कंडीशन में हमें क्रियोजोट 200 पोटेंसी में दो दो बूंद सुबह शाम एक चम्मच पानी में मिलाकर उन पेशेंट्स को देना चाहिए। इसके जो पेशेंट्स होते हैं उनके मुंह में बहुत ज्यादा सैलाइवा बनता है और मुंह से बहुत ज्यादा स्मेल आती है, यानी कि हेलिटोसिस जिसे कहा जाता है। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है दोस्तों लैकेसिस। लैकेसिस हमें 200 पोटेंसी में यूज करना है। इसकी दो बूंद सुबह और दो बूंद शाम को एक चम्मच पानी में मिलाकर केवल तीन दिन लेना है और उसके बाद पंद्रह दिन का हमें गैप करना है। इसके जो पेशेंट्स होते हैं उनके मसूड़े डार्क पर्पल कलर के होने लगते हैं, उनमें बहुत ज्यादा स्वेलिंग आ जाती है, उनके दांतों में होने वाला दर्द कभी-कभी उनके कानों तक चला जाता है। और इसका सबसे जो खास सिम्टम है वो ये है कि पायरिया के केसेस में उनके चीक्स में यानी कि उनके गालों में भी बहुत ज्यादा सूजन आ जाती है। तब उस कंडीशन में हम लैकेसिस का उपयोग कर सकते हैं। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है दोस्तों कार्बोबेज। कार्बोबेज के जो पेशेंट्स होते हैं उनमें ब्रश करने के दौरान मसूड़ों से बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होती है, उनके दांतों में चबाने के दौरान बहुत ज्यादा दर्द होता है, मसूड़े काले पड़ने लगते हैं और मुंह में बहुत ज्यादा कड़वापन रहता है। तब उस कंडीशन में हमें कार्बोबेज 30 पोटेंसी में दो दो बूंद दिन में तीन बार एक चम्मच पानी में मिलाकर उन पेशेंट्स को देना चाहिए। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है दोस्तों फॉस्फोरस। फॉस्फोरस के जो पेशेंट्स होते हैं उनमें भी मसूड़ों से बहुत ज्यादा खून आता है, उनके दांत बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं, यानी कि उनमें ठंडा और गर्म बहुत ज्यादा लगने लगता है, मसूड़ों में बहुत ज्यादा सूजन आ जाती है, उनकी जीभ पूरी तरह सूखी रहती है। तब उस कंडीशन में हमें फॉस्फोरस 200 पोटेंसी में दो बूंद सुबह और दो बूंद शाम को एक चम्मच पानी में मिलाकर उन पेशेंट्स को देना चाहिए। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं एक ऐसे कॉम्बिनेशन के बारे में जिसका उपयोग करने से हम पायरिया के सभी केसेस को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। इसमें आपको तीन मेडिसिन लेकर आना है। सबसे पहली मर्कसॉल 200 पोटेंसी में, इसकी दो बूंद सुबह और दो बूंद शाम को एक चम्मच पानी में मिलाकर पेशेंट को देना है। दूसरे नंबर पर कैलेंडुला 30 पोटेंसी में, इसकी दो दो बूंद दिन में चार बार एक चम्मच पानी में मिलाकर पेशेंट्स को देना है। और तीसरी मेडिसिन है गन पाउडर, इसे हमें थ्री एक्स पोटेंसी में लेकर आना है और इसकी चार चार टैबलेट्स दिन में तीन बार खाना है।
इस कॉम्बिनेशन के लगातार उपयोग से हम पेशेंट्स के पायरिया के केसेस को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हमने जाना पायरिया क्या है, ये कितने प्रकार का होता है और किन होम्योपैथिक दवाओं से हम पायरिया के केसेस को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। आगे के वीडियोस में हम बात करेंगे कुछ नई बीमारियों और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जब भी हम होम्योपैथिक दवा खाएं, हमेशा खाली पेट खाएं और हमारे मुंह में किसी भी चीज़ का स्वाद या किसी भी चीज़ की स्मेल ना हो। अब बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हम कच्चा प्याज खा सकते हैं या अदरक खा सकते हैं या हींग खा सकते हैं या इलायची खा सकते हैं या नहीं। बिल्कुल आप इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। होम्योपैथिक दवाओं को खाते समय आप इन सभी चीज़ों को बड़ी आसानी से खा सकते हैं। बस याद ये रखना है कि जब भी आप होम्योपैथिक दवा खाएं, इनमें से किसी भी वस्तु का, किसी भी चीज़ का स्वाद आपके मुंह में ना हो। यानी कि जब भी आप इन्हें खाएं तो इनके खाने से या तो आधे घंटे पहले होम्योपैथिक दवा खा लें या फिर इन्हें खाने के दो ढाई घंटे बाद जब कि आपने मुंह में अच्छे से कुल्ला कर लिया हो, अच्छे से गार्गल्स कर लिए हो, तब इन होम्योपैथिक दवाओं को खाएं तो आपको हमेशा होम्योपैथी के सबसे अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। लोग गलती यही कर देते हैं कि वो प्याज खाना छोड़ देते हैं, कच्चा प्याज, लहसुन, अदरक, हींग सब खाना छोड़ देते हैं, लेकिन फिर भी उनको मुंह में सफाई ना होने के कारण होम्योपैथिक दवाओं का अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। ये होम्योपैथिक दवाएं आपको किसी भी ऑनलाइन फार्मेसी पर या आपके घर के नज़दीक किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी। ये दवाएं हर होम्योपैथिक फार्मेसी पे उपलब्ध होती हैं, हर ऑनलाइन फार्मेसी पर उपलब्ध होती हैं, इसलिए आप वहां से इन दवाओं को प्राप्त कर सकते हैं। NIRAMAY HOMEOPATHY क्लिनिक से ना ही किसी मरीज को कोई दवा बेची जाती है और ना ही कोई दवा भेजी जाती है, इसलिए अपने नज़दीकी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन फार्मेसी से ही इन दवाओं को प्राप्त करें।